गुड मॉर्निंग एवरीवन, आप सभी का स्वागत है railterra में। कल के वीडियो को आप लोगों ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया, लेकिन उसमें इतना ज़्यादा कमेंट आया आप लोगों का, तो मुझे लगा कि उसके लिए मुझे एक डेडिकेटेड वीडियो बनाना पड़ेगा, क्योंकि कमेंट में सबका रिप्लाई देना पॉसिबल तो है नहीं, लेकिन फिर भी मैंने कोशिश किया है सभी को रिप्लाई देने का। लेकिन इस वीडियो में आपको सभी चीज़ों का सॉल्यूशन मिल जाएगा। लेकिन आप लोगों से एक निवेदन है कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि 99% लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं, सिर्फ 1% ही सब्सक्राइब करते हैं। मैं तो आप लोगों को मोटिवेट कर देता हूं, लेकिन मेरा जो मोटिवेशन है वो आप लोगों के एक सब्सक्राइब करने का है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। और आप लोग देख सकते हैं कितना ज़्यादा कमेंट आया है। तो सबसे पहला जो कमेंट है हमारा, भाई यहाँ 3:40 आ रहा है लेकिन पता नहीं क्यों डर लग रहा है। देखिए, डर लगना स्वाभाविक है, ये एक ह्यूमन नेचर है, हम लोगों को डर लगता ही है और डर लगना भी जरूरी है, क्योंकि मैं जब रनिंग करता था मेरा चार छः, एक बार चार, ए, तीन संतावन में हो गया था, लेकिन इसके कारण क्या हुआ, मेरे अंदर एक ओवर कॉन्फिडेंट आ गया, बोल सकते हो आप, ओवर कॉन्फिडेंस हो गए कि मेरा तो हो जाएगा, इतना कम समय लग रहा है, इसलिए मैं वहाँ जाके अपना जो फुल एफर्ट है वो लगा लगाया ही नहीं। और क्या हुआ, जिसके कारण मैं जैसा यहाँ रनिंग करता था सेम वैसा ही किया और मेरा वहाँ पर 4:01 में कंप्लीट हुआ। अगर मैं अपना फुल एफर्ट लगाता तो हो सकता था मेरा 3:50 में भी हो जाता। तो आप लोग थोड़ा सा डरिए ज़रूर, लेकिन इतना भी ज़्यादा आपको डरना नहीं है कि वो आपके लिए खराबी कर जाए। दूसरा है हम लोगों का comment, what is the date of DV and medical. देखिए, डीवी और मेडिकल का तो जो एक्सपेक्टेड डेट है वो शायद फरवरी, फरवरी के सेकेंड या थर्ड वीक में स्टार्ट हो जाएगा। अब देखिए थर्ड कमेंट, भाई रोड पे 4-5 में आती है रनिंग, क्या ग्राउंड में इससे ज़्यादा टाइम लगेगा? देखिए रोड में जो होता है, रोड हमारा सीधा होता है, उसमें टाइमिंग थोड़ा कम लगता है, लेकिन जब ग्राउंड है, ग्राउंड में हम टर्न करते हैं, ऐसे मुड़ते हैं और मुड़ने से हमारा स्पीड थोड़ा सा घटता है। लेकिन आप लोग अगर वहाँ पर जाके अपना फुल एफर्ट लगाएंगे तो 4-5 क्या, आप 3:50 में भी अपने आप को या उससे भी पहले आप क्लियर कर जाएंगे। और इन्होंने लिखा है कि इनका सीन पेन के वजह से इन्होंने अभी रनिंग बंद कर दिया। देखिए, सीन पेन और एक नी पेन, ये दोनों बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है बच्चों का, तो आप लोगों का भी होगा ये, इसका मैं उपाय जो है लास्ट में बताऊंगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, भाई फुल लोअर पहनकर रनिंग करेंगे तो चिप में कोई दिक्कत आएगा क्या? देखिए, कोशिश कीजिए हाफ पहनने का, हाफ पैंट पहन के ही रनिंग कीजिए, क्योंकि अगर आप फुल लोअर पहनेंगे तो आपका पैर जो है खींचा खींचा रहेगा, और अगर हाफ पैंट पहनते हैं तो फ्रीली आपका पैर मूव करेगा, चिप भी सही से काम करेगा और आराम से आप दौड़ भी पाएंगे। इसलिए मेरा सजेशन आए रहेगा कि आप लोग हाफ पैंट ही पहनकर रनिंग कीजिए।
उसके बाद देखिए, आप कितना का ट्रैक में प्रैक्टिस करते थे? मेरा जो ट्रैक था वो 300 मीटर का था, तो मैं 3 चक्कर प्लस 100 मीटर एक्स्ट्रा लगाता था। अगला क्वेश्चन, ब्रदर पीईटी में कास्ट सर्टिफिकेट या मार्कशीट वगैरह लगेगा क्या? नहीं, पीईटी में कास्ट सर्टिफिकेट, मार्कशीट या कोई भी एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट्स आपको नहीं लगेगा। जो एडमिट कार्ड में दिया हुआ है, एडमिट कार्ड और पीछे में जो कोविड का डिक्लेरेशन फॉर्म है, ये जरूर आपको ले जाना है। उसके बाद 4:25 टाइमिंग आ रहा है घर पर, तेईस जून, ए, तेईस, सॉरी, तेईस जनवरी को मेरा पीईटी है, कोई चांस है क्या? तो देखिए 4:25 आ रहा है, 4:25 मतलब आपका अभी सिर्फ 10 सेकंड ज़्यादा है, तो 10 सेकंड आप आराम से कम कर सकते हैं। मैंने ऐसे ऐसे लड़कियों को देखा है जिन्होंने अपना 25 सेकंड तक वहां जाके कम किया है। तो 10 सेकंड कोई बड़ी बात नहीं है, बस आपको अपना फुल एफर्ट लगाकर दौड़ना होगा, जी जान लगाकर दौड़िए, सोचिए कि ये मेरा लास्ट चांस है, अगर ये नहीं तो कभी नहीं, मेरे को दौड़ के क्लियर करना ही है, कुछ भी हो जाए दौड़ना ही है, बस वैसे सोच के दौड़िए, आराम से आपका क्लियर हो जाएगा। उसके बाद भाई डिक्लेरेशन फॉर्म भी सबमिट करना है क्या? हाँ, डिक्लेरेशन फॉर्म आपको सबमिट करना है और एडमिट कार्ड भी सबमिट करना है। कहीं कहीं आपको एडमिट कार्ड के नीचे का पोर्शन दे दिया जा रहा है रिटर्न, और कहीं कहीं रिटर्न नहीं भी दिया जा रहा है, क्योंकि उसमें उतना कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है नहीं, वो लोग कुछ लिख नहीं रहे हैं, जो है बस वैसे ही आप प्रिंट आउट करके, अगर आपको डीवी में मांगता है तो प्रिंट आउट करके आप खुद भी उसको फाड़ के ले जाएंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। उसके बाद भाई मेरा कल टाइमिंग 4:40 आया है, तो इन, मुझे यही सजेशन रहेगा इनको कि आप पूरा दम लगा के दौड़े। आप क्या करें कि जाने से पहले आप जब एंट्री करेंगे केला खा ले, ये 2 केला खा लीजिए, उससे ज़्यादा केला खाएंगे तो प्रॉब्लम हो सकता है, पेट भारी भारी लगेगा। इलेक्ट्रॉल पी सकते हैं, लेकिन हद से ज़्यादा भी मत पीजिएगा, वरना बार बार टॉयलेट जाना पड़ेगा और वहाँ टॉयलेट आपको मिलेगा नहीं। और उसके बाद आप क्या कुछ चॉकलेट वॉकलेट खा सकते हैं, चॉकलेट मतलब जो आपको जिससे कैफीन मिल जाए। उसके बाद घर पे कितना टाइम लगता था और वहाँ कितना टाइम लगा? मुझे घर पे अभी तक मैंने सिर्फ 2 या 3 बार ही टाइम में क्लियर किया, एक बार 4:06, एक बार 4:13 और एक बार 3:57 लगा था। लेकिन जब मैं वहाँ गया, वहाँ पर मैं अपने नॉर्मल स्पीड से दौड़ा, बोला हूँ जैसे कि मुझे ओवर कॉन्फिडेंस हो गया था कि मैं कर ही लूँगा, इसलिए मैंने नॉर्मल स्पीड से दौड़ा और मेरा वहाँ पर 4:01 में पूरा क्लियर हो गया। कितना दिन प्रैक्टिस किया था ब्रदर, केवल मॉर्निंग या इवनिंग में भी? देखिए मैं जो करीबन 25 से 30 दिन प्रैक्टिस किया हूँ। पहले मॉर्निंग में जाता था, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि मॉर्निंग में उठ नहीं पा, उठ नहीं पाया हूँ जब, क्योंकि बहुत ठंड पड़ रही पड़ती है मेरे यहाँ, तो जब उठ नहीं पाता हूँ तो मैं इवनिंग में भी चले जाता हूँ। बीच में मैंने करीबन 2 दिन तक मॉर्निंग इवनिंग दोनों ट्राई किया, तो जब दोनों मैंने किया तो देखा कि प्रॉब्लम हो रहा है बॉडी में, क्योंकि जितना मैं अ, खाना से कंज्यूम नहीं कर रहा हूँ उससे ज़्यादा मैं वेस्ट कर दे रहा हूँ रनिंग में। इसलिए मैंने फिर क्या किया, एक ही टाइम रनिंग करना चालू किया, वरना क्या होगा आपके पैर में सीन पेन हो जाएगा, नी में पेन हो जाएगा, ये सब बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करता है, इसलिए इससे हमेशा बच कर रहे। भाई फाइनल कटअप कितना जाएगा यूआर का? यूआर का मेरे हिसाब से प्लस फोर टू सिक्स जाएगा, चार से छः तक प्लस होगा। बिना शू का रनिंग कर सकते हैं क्या? देखिए बिना शू का रनिंग ना ही करे तो अच्छा है, क्योंकि एडमिट कार्ड में भी लिखा है शू पहनना जरूरी है, और मैं जब रनिंग किया हूँ कोई भी बिना शू का रनिंग नहीं किया था, इसलिए मेरा सजेशन रहेगा कि आप शू पहन के ही रनिंग कीजिए, क्योंकि पता नहीं बाई चांस आपके पैर में कोई, अ, कंकड़ पत्थर लग गया तो हो सकता है आपका रनिंग स्लो हो जाए या फिर आप इंजर्ड भी हो सकते हैं, इसलिए शू पहन के रनिंग किए, कंफर्टेबल रनिंग कीजिए, आराम से क्लियर होगा। भाई फ़ोटो कौन सा लग, लगाना है, लेटेस्ट वाला या पुराना वाला जो एडमिट कार्ड में है? देखिए अगर आपके पास पुराना वाला है तो वही लगाइए, सबसे बेस्ट है, कोई आपको कुछ बोलेगा नहीं। और लेकिन अगर आपके पास पुराना फ़ोटो नहीं है तो आप लेटेस्ट भी लगा सकते हैं, लेकिन हो सकता है उसके लिए आपके अलग से फॉर्म भरना पड़े, तो इसलिए कोशिश कीजिए जब लेटेस्ट ले जाए तो एक दो फोटो एक्स्ट्रा ले जाए, और अगर पुराना फोटो है तो उसमें एक ही फोटो में आपका काम चल जाएगा जो कि एडमिट कार्ड में आपको चिपकाना है। हर रिपोर्टिंग टाइम का लगभग कितना टाइम बाद ग्राउंड में दौड़ा रहा है? तो देखिए हर रिपोर्टिंग टाइम का, अ, एक से दो घंटा आपको लग जाएगा, एक से दो घंटा आपको लग जाएगा रनिंग करने में, क्योंकि एक घंटा में जैसे मान लीजिए मेरा साढ़े छः का बैच था, साढ़े सात से रनिंग करवाना स्टार्ट कर दिया था। सबसे पहला जो बैच दौड़ा साढ़े सात बजे दौड़ा था और मेरा सात चौवन में मैं दौड़ा था, तो मुझे आधा घंटा एक्स्ट्रा लग गया क्योंकि शायद मेरे ख्याल से मैं तीसरा या चौथा बैच में था। इसलिए आपको एक से दो घंटा तो पकड़ के रहिए कि जितना रिपोर्टिंग टाइम उससे एक से दो घंटा एक्स्ट्रा आपको लग ही जाएगा रनिंग करने में। नी पेन प्रॉब्लम, देखिए नी पेन और शीन पेन बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम कर रहा है। इसके लिए आप क्या कीजिए, डॉक्टर से दिखाइए अगर बहुत ज़्यादा पेन है तो। अगर उतना ज़्यादा नहीं है तो आप पेन किलर लीजिए, पेन किलर लीजिएगा आपको थोड़ा सा रिलीफ मिलेगा, और रेस्ट कीजिए, कम से कम एक से दो दिन आप रेस्ट कीजिए। मानते हैं कि अभी कोई रेस्ट करने नहीं चाह रहा है क्योंकि डर लग रहा है सबको, अंदर से डर लग रहा है कि पता नहीं मैं पास करूंगा या नहीं करूंगा, लेकिन रेस्ट ज़रूरी है। मान लीजिए आप रेस्ट किए ही नहीं और वहाँ जाके आपका पेन रहा तो आप इतना प्रैक्टिस करने का भी फ़ायदा क्या देगा, आप वहाँ क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। इसलिए कोशिश कीजिए कि कुछ भी हो मुझे वहाँ तो क्लियर करना ही है, लेकिन अभी मुझे पूरा फिट एंड फाइन रहना है, इसलिए आप, अ, पेन किलर खा सकते हैं। कल मैं कोशिश करूंगा कुछ कुछ योगा लाने का जिससे आपका सीन पेन जो है वो ना आए। जिसका सीन पेन हो गया है उसको तो पेन किलर खा, अभी खाएंगे तो ठीक हो सकता है, लेकिन जिनका नहीं है हो सकता है फ्यूचर में उनका सीन पेन आ जाए, एग्जाम से दो दिन एक दिन पहले सीन पेन आ जाए, तो उनको क्या कुछ योगा करना पड़ता है, अ, कुछ स्ट्रेचिंग करना पड़ता है। वो सब चीज़ मैं कोशिश करूँगा कल के वीडियो, सॉरी हाँ कल के वीडियो में लाने का मैं कोशिश करूँगा, जितना जल्दी से जल्दी हो सके मैं कोशिश करूँगा।
देखो, उसके बाद है कॉन्फिडेंस लेवल लॉस हो रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। कॉन्फिडेंस लेवल को अपना लॉस बिल्कुल मत कीजिए, क्योंकि एक किलोमीटर बहुत बड़ी बात कुछ है नहीं, इसमें आपका बॉडी का कुछ खेल नहीं है, बस आपका खेल किसका है, माइंड का खेल है। तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल अगर हाई रहेगा तो कंफर्म है आप निकाल के आएंगे। अब बहुत जन का क्वेश्चन आ रहा होगा कि इतना जन फेल क्यों कर रहे हैं। देखिए, फेल इसीलिए कर रहे हैं, जब मैं सबसे पहला दिन मैं दौड़ा, सबसे पहला शिफ्ट में सिर्फ थर्टी परसेंट बच्चे फेल किए थे, लेकिन दूसरा दिन जैसे आए देखे कि वो, अ, बढ़कर फोर्टी परसेंट हो गया, उसके बाद लगभग फोर्टी फाइव परसेंट हो गया। तो ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि यूट्यूब में आपको डराया जा रहा है, बहुत ज़्यादा बोला जा रहा है कि इतने बच्चे फेल कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, आप लोग प्रैक्टिस कीजिए, ऐसे कीजिए, वैसे कीजिए। आपको डरना नहीं है, डरेंगे तो हारेंगे। सुने हैं वो कहावत, जो डर गया वो मर गया। इसलिए आपको डरना नहीं है, कॉन्फिडेंट होकर जाइए और कॉन्फिडेंस के साथ दौड़िए, आप जरूर, अ, क्वालिफाई करेंगे। पॉजिटिव रहिए, बी पॉजिटिव। अगला है आपका रो मार्क्स और नॉर्मलाइज मार्क्स कितना है। तो देखिए, रो और नॉर्मलाइज मार्क्स के ऊपर मैं बाद में मेरा एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं हर एक चीज़ डिटेल से बताऊंगा, मैं कितना अटेम्प्ट किया हूं, कितना इग्नोर किया गया, कितना मेरा रॉ मार्क्स आया, कितना परसेंटाइल मार्क्स आया, कितना नॉर्मलाइज्ड मार्क्स आया, हर चीज़ बताऊंगा। लेकिन अभी के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, मेरा नॉर्मलाइज स्कोर जो है वो, सॉरी परसेंटाइल स्कोर जो है वो मेरा हंड्रेड परसेंट है। मतलब जो मेरा शिफ्ट हुआ था उसमें मैं टॉप पर हूँ, इसलिए मेरा जो पीईटी है वो क्वालिफाई हुआ। हम रनिंग करने गए और भगवान की कृपा से रनिंग भी मेरा क्लियर हो गया। तो आप लोगों को ऑल द बेस्ट, जिनका एग्ज़ाम कल है परसों है, सभी को ऑल द बेस्ट. अगर एग्ज़ाम कल है तो अच्छे से दौड़िए, अपने आप को पॉजिटिव रखिए और प्लीज़ अपने माँ बाप के लिए इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कीजिए। और जिनका अभी फरवरी में है, लेट है, तीस तारीख से स्टार्ट है, वो अभी थोड़ा प्रैक्टिस कीजिए, लेकिन सावधानी के साथ प्रैक्टिस कीजिएगा, अपने आप को इंजर्ड मत कर लीजिएगा, ठीक है। तो और एक चीज़ आप लोगों से कहना चाहूँगा, फिर से निवेदन करना चाहूँगा कि अगर आपको वीडियो में कुछ इन्फॉर्मेशन मिला है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। इससे मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।